नमस्कार, मैं प्रियम शंकर झा, प्रस्तुत हैं दोपहर समाचार। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने उत्तराखंड जल विद्युत निगम व टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड के संयुक्त उपक्रम को कोयला आधारित तापीय बिजली संयंत्र लगाने की सैद्धांतिक सहमति दे दी है। कोयला आवंटन के बाद उत्पादित होने वाली बिजली से राज्य की विद्युत व्यवस्था में सुधार होने की उम्मीद है। इस संबंध में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की ओर से शक्ति नीति के अंतर्गत अप्रैल में कोयला आवंटन के लिए केंद्र सरकार से अनुरोध किया गया था। शक्ति नीति के तहत कोल इंडिया लिमिटेड केंद्र एवं राज्य सरकारों की उत्पादन कंपनियों और उनके संयुक्त उपक्रमों को अधिसूचित दरों पर कोयला आपूर्ति की अनुमति दे सकती है। वेक्टर जनित रोग जैसे डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया आदि की रोकथाम और प्रभावी नियंत्रण के लिए राज्य स्तरीय संवेदीकरण कार्यशाला व समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की निदेशक स्वाति एस भदौरिया ने बैठक में सभी जनपदों को इससे संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि सभी चिकित्सालयों में डेंगू संबंधित औषधियाँ, मच्छरदानी, जाँच किट और अन्य सामग्रियों की समय के साथ खरीद कर ली जाए। उन्होंने कहा कि शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में डेंगू लार्वा के पनपने के स्थान को चिन्हित करने के साथ ही व्यापक प्रचार प्रसार कर जागरूकता लाएँ। वहीं स्कूलों में भी स्वच्छता और पूरी यूनिफॉर्म से संबंधित दिशा निर्देश जारी करने के भी निर्देश दिए गए। राज्यपाल गुरमीत सिंह ने प्रदेश में निष्पक्ष और पारदर्शी चुनाव संपन्न कराने के लिए मुख्य निर्वाचन अधिकारी और उनकी पूरी टीम को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड की विषम भौगोलिक परिस्थितियों के बावजूद लोगों ने मतदान प्रक्रिया में अपनी भागीदारी सुनिश्चित की। उसमें राज्य निर्वाचन विभाग की बड़ी भूमिका रही। राजभवन में निर्वाचन विभाग की पुस्तक उत्तराखंड लोकसभा चुनाव 2024 के विमोचन के दौरान राज्यपाल ने पुस्तक की सराहना करते हुए कहा कि ये डॉक्यूमेंटेशन का बेहतरीन उदाहरण है। उन्होंने कहा कि पहली बार इस तरह की पहल की गई है। पूरे निर्वाचन प्रक्रिया में अपनाई जाने वाली क्रियाकलापों को अंकित और डॉक्यूमेंट किया गया है। इस पुस्तक में विभाग द्वारा लोकसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत को बढ़ाने के लिए किए गए अभिनव प्रयासों और जानकारियों को भी शामिल किया गया है। इसके अलावा जिलों के निर्वाचन अधिकारियों द्वारा किए गए विशेष प्रयासों की भी झलकियाँ इस पुस्तक में शामिल हैं। शिक्षा विभाग वर्तमान शैक्षिक सत्र को विद्यार्थी वर्ष के रूप में मनाने जा रहा है। विद्यालय शिक्षा महानिदेशक बंसीधर तिवारी ने बताया कि प्राथमिक शिक्षा के सशक्तिकरण के लिए विशेष प्रयास किए जा रहे हैं। इसके तहत स्कूलों में तीन हजार से ज्यादा शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। अब स्कूलों में संसाधनों के विकास पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। इसके तहत शिक्षकों की अंतरमंडलीय तबादले, तबादला प्रक्रिया में काउंसलिंग, अटल स्कूलों में तैनातियां, डायट में पदस्थापना समेत कई मांगों पर सरकार कार्यवाही कर रही है।
देखिए, नया शैक्षणिक सत्र हमारा प्रारंभ हो गया है और जो निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें वो वितरित हो गई हैं। इस वर्ष हम लोगों ने कक्षा छः से लेकर के और बारह तक जो साइंस की पुस्तक है उसको दो भाषा में दिया है और इसके अलावा विद्यार्थी वर्ष के रूप में हम लोग इसको मना रहे हैं। जो विद्यार्थी केंद्रित व्यवस्था होगी, जिसमें उनकी पढ़ाई की गुणवत्ता को हम कैसे सुधारें, उनकी उपस्थिति को कैसे सुधारें, जो बोर्ड हमारा परीक्षा फल है उसको और कैसे बेहतर बनाएँ, तो विद्यार्थी को केंद्र में रख के हम लोग इस साल कार्रवाई करेंगे।
अगली खबर मौसम की। प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में पिछले तीन दिनों से हल्की से मध्यम बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। पर्वतीय क्षेत्रों में कहीं-कहीं भारी बारिश के कारण भूस्खलन होने से 50 से ज्यादा सड़क मार्गों पर आवाजाही अवरुद्ध है। इन सभी मार्गों को खोलने के लिए मशीनरी मौके पर ही तैनात है। उधर चमोली जिले में कल देर शाम को रुद्रनाथ ट्रैक पर भारी बारिश के चलते पैर फिसलने से एक व्यक्ति की गहरी खाई में गिरने से मृत्यु हो गई। इस बीच मौसम विभाग ने कल राज्य के कुमाऊं क्षेत्र में कहीं-कहीं बहुत भारी से अत्यधिक भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। साथ ही गढ़वाल क्षेत्र में देहरादून, पौड़ी, टिहरी और हरिद्वार में भारी से बहुत भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट और राज्य के अन्य हिस्सों में भी भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की चेतावनी के मद्देनजर आज राज्य के सात जिलों पौड़ी, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चंपावत, बागेश्वर, नैनीताल और उधम सिंह नगर में बारहवीं तक के सभी स्कूलों के साथ ही आंगनबाड़ी केंद्रों में अवकाश घोषित किया गया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप विजेता भारतीय टीम आज बारबाडोस से दिल्ली पहुँची। तूफान बेरिल के कारण भारतीय दल की रवानगी में देरी हुई। विजयी टीम के स्वागत के लिए क्रिकेट प्रशंसकों की भारी भीड़ दिल्ली हवाई अड्डे पर देखने को मिली। मुंबई रवाना होने से पहले भारतीय दल आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नई दिल्ली में मिला। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने बताया कि मुंबई में विजयी टीम आज शाम एक ओपन बस रोड शो में हिस्सा लेगी। विजय जुलूस शाम पाँच बजे से सात बजे के बीच नरीमन पॉइंट से वानखेड़े स्टेडियम तक निकाला जाएगा। इसके बाद वानखेड़े स्टेडियम में एक सम्मान समारोह होगा, जहाँ भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड विजेता टीम को पुरस्कार राशि प्रदान करेगा। इसी के साथ अभी तक के समाचार समाप्त हुए। दूरदर्शन समाचारों से जुड़े रहें। मिलते हैं फिर शाम साढ़े छह बजे के बुलेटिन में। नमस्कार।